हाय एवरीवन, आइए आज की इस वीडियो में हम रासायनिक बंधन के कितने प्रकार होते हैं, ओके, आज की इस वीडियो में कवर करने वाले हैं। ओके, तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक होता है हमारे साइंस के chemistry का। ओके, तो चलिए समझते हैं रासायनिक बंधन कितने प्रकार के होते हैं। ओके, तो सबसे पहले बात कर लेते हैं, पहला जो होता है आयनिक बंधन, जिसे वैद्युत संयोजक बंधन के नाम से भी जानते हैं। ओके, तो आइए समझते हैं इसमें होता क्या है। देखिए, दो परमाणु के बीच एक परमाणु से दूसरे परमाणु में एक या एक से अधिक इलेक्ट्रॉन से स्थानांतरण के फलस्वरूप नए बंधन को आयनिक बंधन कहा जाता है, या फिर इसी को वैद्युत संयोजक बंधन भी कहा जाता है। ओके, तो ये हो गया आपका आयनिक बंधन। ओके, चलिए इसी तरह नेक्स्ट है हमारा सहसंयोजक बंधन। ओके, तो सहसंयोजक बंधन क्या होता है? जब दो परमाणु आपस में इलेक्ट्रॉनों का साझा साझा यानी कि साझेदारी करके अपने अष्टक को पूरा करते हैं। ओके, यहाँ क्या करते हैं, वापस है ना, यहाँ पे आपस में कर दीजिएगा, ठीक है, आपस में आपस में इलेक्ट्रॉनों का साझेदारी करके अपने अष्टक को पूरा करते हैं, तब उनके बीच बने बंधन को सहसंयोजक बंधन कहते हैं। ओके, और ये सहसंयोजक बंधन जो होते हैं तीन प्रकार के होते हैं। ओके, पहला एकल सहसंयोजक बंधन, दूसरा द्विक सहसंयोजक बंधन और तीसरा त्रिक सहसंयोजक बंधन। ओके, अब आइए इन तीनों को भी यहाँ पे हम डिफाइन करते हैं। ओके, बात कर लेते हैं एकल बंधन की। ओके, तो जब दो परमाणुओं के मध्य यानी कि बीच एक इलेक्ट्रॉन युग्म का साझा होता है तो इस तरह बने बंधन को एकल बंधन कहते हैं। जैसे हाइड्रोजन, तो हाइड्रोजन यानी H2, तो हाइड्रोजन का दो अणु जो है ये क्या करता है, अपना इलेक्ट्रॉन क्या करता है, इस ये मान लीजिए ये इलेक्ट्रॉन इस वाले का है, ये वाला ये वाला इलेक्ट्रॉन इस वाले का है, तो ये क्या करेगा, एक इलेक्ट्रॉन इससे लिया, फिर ये भी क्या करेगा, एक इलेक्ट्रॉन इससे लेगा, ठीक है। तो इस तरह क्या करेगा, ये एक एक इलेक्ट्रॉन का ये जो है साझेदारी करके क्या करेगा, एकल बंधन बनाएगा, ठीक है। यहाँ पे देखिए एक युग्म बन चुका है, एक जोड़ा बन चुका है, युग्म मतलब जोड़ा, देखिए इलेक्ट्रॉन का जोड़ा बन चुका है, ये दोनों मिलकर क्या हो चुका है, एक युग्म बन चुका है। ओके ओके, तो इस तरह ये क्या करता है, साझेदारी करता है, यही आपका क्या कहलाता है, यही आपका एकल बंधन कहलाता है। और भी एग्जाम्पल मीथेन है यानी C H four, okay, C H four, इसमें भी एकल बंधन होता है। ओके, चलिए अब हम लोग देखते हैं द्वि आबंध यानी द्वि संयोजक बंधन। ओके, देखिए जब दो परमाणुओं के मध्य यानी कि बीच दो इलेक्ट्रॉन युग्मों का साझा होता है तो उनके बीच बने सहसंयोजक बंधन को ही द्विक आबंध कहते हैं, जैसे इथिलीन। ओके, चलिए नेक्स्ट हमारा है त्रि आबंध यानी कि त्रिक सहसंयोजक बंधन। जब दो परमाणुओं के बीच यानी कि मध्य तीन इलेक्ट्रॉन युग्मों का साझा होता है, यानी कि तीन इलेक्ट्रॉन का जोड़ा जब भी होगा तो तीन इलेक्ट्रॉन का जोड़ा जो हो, इलेक्ट्रॉन का जोड़ा से ही साझेदारी होगा, ठीक है, तब तीन इलेक्ट्रॉन के युग्मों से बने बंधन को ही त्रिआबंध यानी त्रिसहसंयोजक बंधन कहते हैं। For example acetylene, carbon monoxide, ठीक है। तो इस प्रकार ये आपका कंप्लीट हो चुका है रासायनिक बंधन के प्रकार और इसका क्या-क्या एग्जाम्पल हो सकता है, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। इसे और बारीकी से समझना है तो इसके लिए अलग से वीडियो बन जाएगा। आज की इस वीडियो में सिर्फ इसका डेफिनेशन हमें समझना था। ओके, सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। आज के लिए इतना ही, सो थैंक यू।